Which of these is closest to the measure of the angle? हमें यहाँ पे कुछ मेजर्स दे रखे हैं angles के और हमें पता लगाना है कि इनमें से कौन सा मेजर हमारे इस दिए गए angle के सबसे पास है। तो अगर हम इस angle को देखें तो ये मुझे एक acute angle जैसा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर हमारी ओपनिंग जो है ये कम खुली हुई है। अगर हमारी ये वाली रे अगर हम इससे थोड़ा सा इधर ले जाते और यहाँ पर हमारे इस वाली रे के रिलेटिव अगर ये अप right होती तो हम कह सकते थे कि ये एक right angle है, लेकिन ये एक right angle से कम है, इसलिए इसका मेजर ये 90 डिग्री से कम होना चाहिए। right angle का मेजर 90 डिग्री होता है और ये acute है, इसलिए इसका मेजर ये 90 से कम होगा। तो अगर हम इन सभी ऑप्शंस को देखें तो यहाँ पर सिर्फ ये ऑप्शन बी है हमारा जो कि 90 से कम है। यहाँ पर 90 डिग्री तो right angle को इंडिकेट करता है और ये right angle तो है नहीं, और 180 और 120 ये तो बड़ा ही होता है 90 से। तो मुझे ऐसा लगता है कि 60 हमारा आंसर होना चाहिए। चलिए इसे चेक करते हैं, अगला सवाल करते हैं। This triangle has angle measures of 45 degree and 90 degrees. तो हमें ये जो ट्रायंगल दे रखा है इसके जो angles हैं उनका मेजर 45 डिग्रीज और 90 डिग्रीज के बराबर है। तो अगर हम अपने इस ट्रायंगल को देखें तो इसमें तीन angles हैं हमारे पास। ये और ये लाइन सेगमेंट जहां इंटरसेक्ट कर रही हैं हमें ये angle बी मिल रहा है यहाँ पे। ये वाली लाइन सेगमेंट और ये वाली लाइन सेगमेंट ये हमें angle सी दे रही हैं और ये लाइन सेगमेंट और ये लाइन सेगमेंट हमें दे रहा है angle ए। हमें पता लगाना है कि यहाँ पर इन सभी जो angles का मेजर है वो कितना होना चाहिए। तो एक बात जो बहुत क्लियर है यहाँ से कि हमारा angle बी ये 90 डिग्री के बराबर है, क्योंकि यहाँ पर ये वाला जो मार्क है ये हमें बताता है कि ये angle 90 डिग्री होना चाहिए। और ऐसा दिखाई भी दे रहा है, अगर हम एक लाइन के रिस्पेक्ट में दूसरी लाइन सेगमेंट को देखें तो ये दोनों एक दूसरे के रिलेटिव एकदम अपराइट हैं। तो हम कह सकते हैं कि हमारा angle बी ये 90 डिग्री के बराबर है। यहाँ पर बी के आगे मैं 90 पे साइन लगा देती हूँ। और हमें दे रखा था कि बाकी जो angle का मेजर है वो 45 डिग्री के बराबर है। This triangle has angle measures of 45 and 90। तो 90 वाला तो हमारा ये angle हो गया, तो बाकी दोनों हमारे angles ये 45 डिग्री के बराबर होने चाहिए। तो यहाँ पर अपने इस टेबल में हम angle ए को भी 45 मार्क कर सकते हैं और angle सी को भी 45 मार्क कर सकते हैं। चलिए इसे चेक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। Match these angles with their measures. तो हमें यहाँ पर कुछ मेजर्स दे रखे हैं और यहाँ पे कुछ angles, और हमें इन्हें इनके सही मेजर से मैच करना है। यहाँ पर सारे फिगर्स आ नहीं रहे हैं, मैं स्क्रीन को थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ। ठीक है, तो ये हो गए हमारे मेजर्स और ये हो गए angle. तो यहाँ पर अगर हम इस angle को देखें तो ये हमारा 90 डिग्री का angle है। ये वाला जो छोटा स्क्वायर बॉक्स है ये हमें यही बात बताता है। तो इसे हम उठा के चलिए 90 डिग्री के पास रख देते हैं। तो अब हमारे पास ये तीन angles और बाकी हैं, चलिए देखते हैं। तो ये तीनों angles हैं 30, 45 और 60, यानी कि ये सभी acute angles हैं, यानी कि सभी दरअसल 90 डिग्री से छोटे होंगे। और 30 डिग्री यहाँ पर सबसे छोटा होगा, तो यहाँ पर जो angle सबसे कम खुला हुआ होगा वो 30 डिग्री का होना चाहिए। और ऐसा लग रहा है कि इन तीनों में ये वाला angle ये सबसे कम खुला हुआ है, इसलिए इसे हम 30 डिग्री पे रख देते हैं। और 45 डिग्री और 60 डिग्री में अगर हम कंपेयर करें तो 45 डिग्री ये कम खुला होगा 60 डिग्रीज के कंपैरिजन में। और इन दोनों angles में मेरा ये वाला angle मुझे कम खुला दिखाई दे रहा है इस angle के कंपैरिजन में। तो ये हो गया हमारा 45 और ये हो गया हमारा 60 डिग्री का angle. और अगर हम इन सभी angles को अब इस तरीके से देखें तो हम देख सकते हैं कि ये हमारा सबसे कम खुला हुआ angle है, ये इससे थोड़ा ज़्यादा खुला है, ये इससे ज़्यादा और ये सबसे ज़्यादा खुला हुआ है। तो हमारे मेजर के हिसाब से हमारा angle कितना खुला हुआ होगा हम यहाँ से देख सकते हैं। चलिए इसे चेक करते हैं और एक सवाल और करते हैं। Which of these angles has a measure of 90 degree? तो यहाँ पर अगर हम इन सभी angles को देखें तो ये जो angle डी है, यहाँ पर ये स्क्वायर बॉक्स यही हमें बता देता है कि ये 90 डिग्री का angle है। आप ऐसे भी कह सकते हैं कि ये दोनों रेज एक दूसरे के रिलेटिव एकदम अपराइट हैं। ये लेफ्ट टू right जा रही है और ये टॉप टू बॉटम जा रही है इसके ऊपर। तो हमारा ये angle है 90 डिग्रीज के बराबर। और मुझे लग रहा है कि एक सवाल और बचा है, बस एक और कर लेते हैं। Which of these is closest to the measure of angle? तो यहाँ पर हमें ये वाला angle दे रखा है और हमें पता है कि ऐसा angle यहाँ पर ये वाला साइन रिप्रेजेंट करता है कि हमारा ये angle एक right angle है और right angle का मेजर होता है 90 डिग्री के बराबर। यहाँ पर बाकी दोनों angles ये 90 से बड़े हैं और ये obtuse होने चाहिए। अगर हमारा ये वाला जो रे है अगर ये और खुला हुआ होता तो ये इनमें से कोई एक angle के बराबर हो सकता था। और 45 डिग्रीज होने के लिए इस angle को और कम खुला हुआ होना पड़ता, तो ये 90 के बराबर है। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं और हमने सभी सवाल कर लिए हैं।